दोस्तों, आज बात करेंगे कितना दिन jio 5g, ये airtel 5g जो अनलिमिटेड 5G है वो कितना दिन तक चलेगा, कितना दिन तक ये अनलिमिटेड आपको jio प्रोवाइड करेगा। देखिए, jio एक बहुत अच्छी कंपनी है, रिलायंस jio। आज jio की बात करते हैं, jio और एयरटेल दोनों ही है, मैं jio को पर्टिकुलर बात करता हूँ। देखिए, 5G data unlimited दे रहा है, कोई लॉस करने नहीं बैठा है, कभी ना कभी कभी इसका रिचार्ज प्लान आएगा ही। अगर आपके पास एक 5G mobile है और 239 से ऊपर रिचार्ज है तो आप jio welcome offer use कर रहे हैं और जियो अनलिमिटेड पैक भी, मतलब अनलिमिटेड आप सुविधा भी ले रहे हैं, तो इसका प्लान आएगा ही आएगा। 2024 के मिडिल में भी आ सकता है। लेकिन जो लीक्स है, और मेरा एक दोस्त क्या किया है, जनवरी 2024 में दो हज़ार उनचालीस रिचार्ज किया है, मतलब एक साल का रिचार्ज किया है। तो एक साल का जो रिचार्ज किया है 2399 पड़ता है शायद। तो वो रिचार्ज करने के बाद उसका जो डेटा शो कर रहा है वो है नाइन जनवरी, नाइन जनवरी 2025 तक उसका 5G प्लान चलेगा। मतलब इसका जो मतलब है, अगर आप मान लीजिए आज आपका रिलायंस का डेटा ख़त्म हो गया है तो आज आप एक साल का रिचार्ज कर लिए, तो एक साल तक आपका फ़ोन में अनलिमिटेड 5G चलेगा। मुझे जो लगता है और जो लीक्स है, मई के महीने में, मई के या जून महीने में, मतलब 2024 के मिडिल में एक डेडलाइन होगा। उस डेडलाइन के अंदर जो जो रिचार्ज करेगा, जिस जिस प्लान रिचार्ज करेगा, जितना दिन वैलिडिटी रहेगा, उसके बाद उस उतना दिन उसको अनलिमिटेड 5G मिलेगा। 4G जो है, रिलायंस jio 4G प्लान में ही आपको अनलिमिटेड 5G मिल रहा है। तो जो 5G नया प्लान आएगा इस साल का मिडिल में आ ही, आ ही सकता है, या इस साल पूरा ही फ्री रह सकता है। तो इस साल के मिडिल में अगर आ जाता है, मुझे जो लगता है कि 5G जो डेटा होगा वो अनलिमिटेड ही आपको देखने मिलेगा, क्योंकि रिलायंस का जो 5G है वो बहुत स्पीड है, अनलिमिटेड मिलेगा। लेकिन रिचार्ज जो पैक होगा वो जो 4G का जो प्राइस है उससे कुछ ज़्यादा, 10 टू 20% ज़्यादा आपको देखने मिलेगा। मतलब मान लीजिए 239 से आपका jio 4G unlimited मिलता था, वही तो 5G कन्वर्ट कर दिए jio ने, तो उसको ही 20% मान लीजिए, उसका 20% मतलब 300 या 350 में आपका अनलिमिटेड प्लान रहना चाहिए। अब पूरा पूरी jio के ऊपर है, क्योंकि 2 साल तक 2022 से ये अनलिमिटेड 5G आपको प्रोवाइड कर रहा है और 24, 2024 शायद मिडिल या पूरा 24 ही आपको ट्रू 5G unlimited देखने को मिलेगा। तो उसका जो आपको जो आदत डाल दिया Jio ने, इसका तो आप जो सुविधा उठा लिए, जो आप आदत कर लिए, अभी तो आपको Jio ट्रू 5G तो चाहिए ही चाहिए। तो ये लोग जो लॉस में दिया है अनलिमिटेड 5G, उसका तो भरपूर फ़ायदा तो उठाएगा ही उठाएगा। जो भी हो, तो रिचार्ज प्लान तो आना ही है पूरा, मतलब हर टाइम तो Jio ट्रू 5G unlimited नहीं चलेगा, प्लान तो आएगा ही 2024 का मिडिल में या एंड में आने आना ही है प्लान 5G को। तो देखते हैं मिडिल में आता है कि 2024 में आता है। तो जो जब भी आए, आने के पहले मतलब जो रिचार्ज प्लान आता है उससे पहले आपको एक डेडलाइन मिलेगा कि इससे पहले अगर आप एक साल का रिचार्ज कर लेते हैं तो एक साल तक आपको ट्रू 5G का मज़ा मिलेगा, वो भी 4G के प्राइस में। मतलब एक साल का तो आप रिचार्ज कर लिए, तीन महीना के रिचार्ज कर लिया तो तीन महीने तक आपको अनलिमिटेड देखने मिलेगा ट्रू 5G। तो आशा करता हूँ आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया है कि कब तक Jio ट्रू 5G रहेगा। तो आज का वीडियो इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और कुछ भी पूछना है, कुछ भी जानना है तो कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसा और वीडियो चाहे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को ज़रूर बजा दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहना, अच्छा रहना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।